Hello friends, welcome to Ayurveda Academy. This is doctor Deepika Belwal. तो आज हम पढ़ेंगे स्रोतोदुष्टि हेतु। लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था स्रोतोदुष्टि की संख्या प्लस मूल। आज हम पढ़ रहे हैं स्रोतोदुष्टि हेतु। तो स्रोतोदुष्टि हेतु किसने बताए गए हैं? आचार्य चरक ने। चरक के अकॉर्डिंग हम ही पढ़ते हैं बस, ठीक है। इसमें दो दो के अकॉर्डिंग याद नहीं रखना है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला सबसे पहला आता है प्राणवायु। प्राणवायु के हेतु क्या है? क्षयात संधारणात् रौक्ष्यात व्यायाम क्षुधितस्य च। इसका मीनिंग क्या है? क्षयात मतलब क्षय से, अगर क्षय हो रहा हो बॉडी में, ठीक है, किसी चीज़ की डिफिशियंसी हो रही हो, प्लस संधारणात् मतलब वेग धारण से, जो अधारणीय वेग हम धारण करते हैं। रौक्षात मतलब ड्राइनेस से, बहुत ज़्यादा बॉडी रूक्ष हो रही हो, है ना, रूक्ष हो रही हो मतलब ब्लड वगैरह की कमी हो रही है, बॉडी तभी सूख रही है। जैसे टीबी में हर चीज़, टीबी में बॉडी बोलते हैं शरीर सूख गया, बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गया है। रौक्षात। फिर व्यायाम क्षुधितस्य च मतलब कि अगर भूखा हो बंदा, मतलब भूखा हो कोई और भूख खाना नहीं खाया उसने, स्टिल वो बहुत ज़्यादा व्यायाम कर रहा है, एक्सरसाइज कर रहा है। भूखे होने पर भी हम अगर एक्सरसाइज कर रहे हैं तो उससे क्या होगा, हमें हमें क्षय होगा, है ना, हमारी बॉडी में वीकनेस आएगी। तो व्यायाम क्षुधितस्य च, बहुत ज़्यादा भूखे हैं हम, उसके बाद भी हम व्यायाम कर रहे हैं, उससे क्षय होता है, ठीक है। और वेग संधारण और जैसे रौक्ष्या, ठीक है। तो हम इसको कैसे लर्न रख सकते हैं, मैं आपको बताती हूँ, ठीक है। एक पर्सन है, ठीक है, ये है कोई, ठीक है, ये क्या कर रहा है, ये एक्सरसाइज कर रहा है, ठीक है, ये बड़े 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 डंबल उठा रहा है, बहुत हैवी हैवी डंबल उठा रहा है, ठीक है, ये डंबल्स हैं, एक्सरसाइज कर रहा है और ये भूखा है, ये क्या है, भूखा है, ठीक है, इसने खाना नहीं खाया और ये सोचा है कि यार मैं आ, खाली पेट एक्सरसाइज करूँगा तो बहुत ज़्यादा वेट लॉस हो जाएगा, ठीक है। तो ये भूखा है, इतने बहुत हैवी हैवी डंबल्स उठा रहा है, हैवी डंबल्स उठा रहा है, ठीक है। तो उससे क्या हो रहा है, व्यायाम शुद्ध से, इससे आपको याद हो गया, ये पिक्चर याद रखो, ठीक है। सबसे पहला पॉइंट हो गया व्यायाम शुद्धितस्य च, ये आपको याद रहेगा इससे। अब वो खाली पेट भूखा और डंबल्स उठा रहा है, इतना डंबल्स उठाना में और भी ज़्यादा एक्सरसाइज कर रहा है, बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज कर रहा है, ठीक है। ट्रेडमिल में भी भाग रहा है ये, है ना, तो ये ट्रेडमिल में भागे जा रहा है, भागे जा रहा है, बहुत ज़्यादा, इधर भी भाग रहा है, ये सब कुछ कर रहा है लाइन बाय लाइन, ठीक है। इससे क्या हो रहा है, उसके अंदर क्षय हो जा रहा है, क्षय होना मतलब वीकनेस आना, ठीक है। नंबर सेकंड क्षय। और फिर क्या हो रहा है, अब वो धारण कर रहा है किसका वेग, भूख, भूख का क्षुधा का वेग होता है ना, धारणीय वेग आपको याद होगा अगर आपने पढ़ा है, तो ये उसका वेग धारण कर रहा है, ठीक है। और इससे उसकी बॉडी और क्या होती जा रही है, रूक्ष होती जा रही है, मतलब बॉडी सूख रही है, वीक होता जा रही है। अब ये चार पॉइंट्स है, अब इसे कैसे लर्न रख सकते हैं हम, देखो ये एक्सरसाइज कर रहा है ऐसा, ठीक है। तो ये क्या कर रहा है इसमें, सबसे पहले पहला पॉइंट आप ऐसे याद रखोगे, सबसे पहले ये संधारण कर रहा है, संधारणात् किसका वेग धारण कर रहा है ये, भूख का, ठीक है, भूख का वेग भूख को क्या बोलते हैं, क्षुधा, ठीक है, क्षुधा का वेग धारण करा है। ये आपको बस समझने के लिए मैं आपको ट्रिक दे रही हूँ जिससे आप नहीं भूलोगे, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछा ही जाता है, ठीक है। ये जो भूलते हैं उनके लिए ऐसे अगर आप पिक्चराइज करके याद रखेंगे ट्रिक से तो आप नहीं भूलोगे। तो सबसे पहले ये है बंदा, इसने क्या करा, धारण करा भूख के वेग को, तो भूखा है ये, जब भूख लगे तो खाना चाहिए ना नॉर्मली, बट इसने नहीं खाया। जिम वाले भी कहते हैं कि सुबह फ्रूट्स वगैरह कुछ ना कुछ खा के आया करो, है ना, बट ये बहुत स्मार्ट बन रहा है अपने को, तो इसने भूख का वेग धारण कर लिया, पहला पॉइंट, ठीक है। चार ही पॉइंट याद रखने हैं हमको, फर्स्ट पॉइंट हमें याद हो गया। अब उसके बाद क्या कर रहा है, भूख को धारण करके व्यायाम कर रहा है, ठीक है, व्यायाम क्षुधितस्य च, ये इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा, ठीक है, पॉइंट ये पूछा जाता है, ऐसे याद रखोगे कभी नहीं भूलोगे। व्यायाम क्षुधितस्य च, इसने भूख के वेग को धारण करा, अब इसने व्यायाम करा, भूखा रह के व्यायाम कर रहा है, एक्सरसाइज। सेकंड पॉइंट भी आपको याद हो गया, ठीक है, व्यायाम क्षुधितस्य च का पॉइंट याद हो गया। अब बच के दो पॉइंट सिर्फ, ठीक है। अब इसके बाद क्या हो गया, ये इसको श, इसकी बॉडी में क्षय हो गया, मतलब वीकनेस आ गई, और ये पूरी तरह सूख गया, तब रौक्ष्य हो गया, रौक्ष्यत, ठीक है, क्षय हो गई, इसकी बॉडी वीक पड़ गई और ये पूरी तरह सूख गया, इसकी हालत हो गई है खराब, जीभ बाहर निकल गई, मतलब बहुत ज़्यादा वीकनेस हो गई, इतना सूख गया। पहले दो डंडी थी, पहले थोड़ा सा था, अब ये वीक हो गया, देखो एक डंडी हो गई, बहुत ज़्यादा वीक हो गया, है ना। तो ऐसे आपको याद रखना है, ठीक है। भूख को वो धारण रख रहा है, भूख का वेग धारण कर रहा है, फिर व्यायाम कर रहा है भूखे रहने पर भी, उससे उसकी बॉडी में क्षय हो जा रहा है और बॉडी सूख जा रही है, ठीक है। तो ये याद हो गया आप लोगों को। अब आता है नेक्स्ट उदकवह, ठीक है। तो उदकवह में भी चार पॉइंट याद रख, पांच पॉइंट याद रखना उदकवह में एक्चुअली। तृष्णा मतलब प्यास, किस किस कारण से होता है उदकवह स्रोतस में दुष्टि। तो पहले तृष्णा, अगर हमें बहुत ज़्यादा प्यास रहे, प्यासा रहे पेशेंट, है ना। फिर सेकंड उष्ण अतिशुष्क अन्न का सेवन, मतलब बहुत ज़्यादा गर्म और बहुत ज़्यादा ड्राई अगर फूड खा रहे हैं हम। फिर मदिरा, अल्कोहल। फिर आम, आम से भी उदकवह स्रोतस में दुष्टि आती है। आम मतलब अनडाइजेस्टेड टॉक्सिन्स जो बन जाता है बॉडी में, अगर खाना अच्छे से डाइजेस्ट नहीं हुआ तो आम बनता है, है ना, मैंने पहले भी बताया था ग्रहणी में। फिर भय, भय मतलब अगर हमें डर में है, हमें किसी भी चीज़ में का डर है अगर, उसके वजह से भी उदकवह स्रोतस दुष्टि होती है। जैसे अगर हमें डर लगता है तो किसी को बहुत ज़्यादा प्यास लगती है, किसी की प्यास भूख सब गायब हो जाती है, है ना, तो दुष्टि हो रही है डर से भी। और स्वेट आने लगता है, स्वेट भी क्या है, लिक्विड है, उसमें भी वाटर इन्वॉल्व है, है ना, तो ऐसे भी याद रख सकते हो आपकी भय है उदक में, क्योंकि उदक मतलब वाटर, ठीक है, एच टू ओ मतलब वाटर। और जब डर लगता है तो क्या होता है, स्वेटिंग भी होती है, प्यास भी लगती है, ठीक है, तो इसमें उदकवह में डर है, भय है, ठीक है। आम क्या, आम अनडाइजेस्टेड है, जब आम मतलब खाना हमारा डाइजेस्ट नहीं होता तो आम बनता है, तो उससे टॉक्सिन है एक प्रकार का, तो उससे भी दुष्टि हो रही है, ठीक है। मदिरा अल्कोहल है, ये सब तृष्णा शुष्क उष्ण सेवन ही। अब इसको हम कैसे याद रखेंगे मैं आपको बताती हूँ, ठीक है। ट्रिक है इसकी, ट्रिक क्या है इसकी कि देखो पर्सन था, उसको तृष्णा थी, एक बंदे को तृष्णा थी, ठीक है, उसे प्यास लगी थी, उसे तृष्णा थी, ठीक है। तो उसने तृष्णा में उसको कुछ ना कुछ तो खाना पीना था, बट उसने क्या खाया पिया, तृष्णा थी, उसने देखो क्या खाया और क्या पिया, उसने उष्ण और अतिशुष्क अन्न खाया, उष्ण और अतिशुष्क अन्न खाया, ठीक है। किसके साथ, विद मदिरा, उसने अल्कोहल के साथ खाया। उसे जबकि क्या करना चाहिए था, पानी पीना चाहिए था और कुछ हल्का फुल्का यूश टाइप खिचड़ी विचड़ी कुछ खानी थी, ठीक है। उसने उष्ण अतिशुष्क अन्न खा लिया विद मदिरा अल्कोहल, ठीक है। वो सोचा था यार मैं ड्रिंक व्रिंक करता हूँ मजा आएगा, अल्कोहल के साथ खाया। अब बट खा पी तो लिया उसने, बट वो आयुर्वेद का स्टूडेंट था, ठीक है। उसने क्या किया, प्रज्ञा अपराध, मतलब जानबूझ के गलती कर दी, ठीक है। अब आयुर्वेद का स्टूडेंट था, उसको पता था अबे यार अब तो मैंने गड़बड़ी कर दी, अब उसको डर हो गया। किस चीज़ का डर हो गया, ऊट पटांग उसने खाया पिया, अब उसे डर हो गया आम का कि मेरी बॉडी में क्या बन जाएगा, आम, आम का उसे भय हो गया, ठीक है। क्योंकि वो आयुर्वेद का स्टूडेंट था, उसे पता था कि यार अजीब सा हम खाते हैं, अगर अपथ्य का सेवन करते हैं तो हमारी बॉडी में आम बनता है, ठीक है। तो अब उसे आम का भय होगा कि मेरी बॉडी में आम बन जाएगा। बस इतना सा याद रखना है आपको, एक स्टूडेंट है, ठीक है, स्पाइक्स है इसकी, <laughs> ऐसे आप कहें स्पाइक्स वाला स्टूडेंट है, ठीक है। ये था, इसको प्यास लगी थी, इसने क्या करा, उष्ण अतिशुष्क अन्न खाया विद मदिरा, उससे क्या हो गया, आम का भय हो गया। इतना से याद रखना बस, तृष्णा थी, उष्ण अतिशुष्क खाया, मदिरा के साथ आम का भय हो गया, हो गया, ठीक है। फर्स्ट पॉइंट तृष्णा हो गया कवर, सेकंड ये कवर हो गया, थर्ड मदिरा कवर हो गई, फोर्थ और फिफ्थ ये कवर हो गए, बस ये भी ट्रिक हो गई कंप्लीट। तो उदक स्रोतस के पांच हेतु हमने पढ़ लिए। नेक्स्ट आता है अन्नवह। तो अन्नवह का क्या है हेतु, पावकस्य वैगुण्यात, ठीक है। मतलब क्या, पावक मतलब होता है अग्नि, वैगुण्यात मतलब दुष्टि। अगर अग्नि की दुष्टि हो तो अन्नवह स्रोतस दुष्टि होती है। अन्न मतलब क्या हुआ, देखो फूड, इसे कैसे याद रखना मैं बताती हूँ। फूड, तो फूड को हम क्या करते हैं, खाने को हम पका के खाते हैं ना, पकाते हैं, ठीक है। ऑप्शंस में यही होगा पावकस्य वैगुण्यात। आप अगर हिंदी में याद रखोगे ना तो थोड़ा भूल सकते हैं, आपको ये वर्ड याद रखना पावकस्य, पावक, ये पावक मतलब अग्नि होता है, ठीक है। तो अग्नि, खाने को हम पकाते हैं अग्नि में ना, तो प, प से पावक, प से पकाना, तो ऐसे याद रखना, खाने को हम पका के खाते हैं तो इसलिए पावक वर्ड याद रखना आपको बस। तो पका, इसकी ट्रिक यही है, इसकी ट्रिक क्या है? खाना होता है, हम खाना मतलब अन्न, इसे हम क्या करते हैं? पका के खाते हैं, ठीक है। तो पका के से हमें याद रखना है पावकस से, बस पका के से पावक याद रखना है, बस पावक। तो जो पावक वाला आया वो अन्न में होगा, ठीक है। कंफ्यूज नहीं होना, आगे भी आएगा तो कंफ्यूजन होती है। इतना याद रखना कि पावक अन्न, पावक अन्न, खानों को पका के खाता है तो पावक अन्न, ठीक है। हो गया अन्न व स्रोत दुष्टि हेतु। अब नेक्स्ट आता है रसव स्रोतोदुष्टि हेतु। इसका इसमें क्या है? चिंता नाम च अति चिंतनात्, मतलब जो बहुत ज़्यादा चिंतन करता है, ठीक है। तो जो बहुत ज़्यादा चिंता करता है, दो बार चिंता है ना, चिंता नाम च अति चिंता नाम चिंतनात्, ठीक। एक बच्चा है जैसे ना कोई है ब्रेकफास्ट में वो रस्क खाता है, रस्क होता है ना, रस्क खाने वाले रस्क आप सबने खाए होंगे, ठीक है। एक बच्चा है कोई, ठीक है, बच्चा है ये, है ना, ये बच्चा है, ये ब्रेकफास्ट में क्या खाता है? रस्क खाता है, ब्रेकफास्ट में ये रस्क खाता है, ठीक है। अब इसको क्या टेंशन, इसके घर में और भी बहुत सारे लोग होते हैं ना, जॉइंट फैमिली होता है, बहुत सारे बच्चे होते हैं, तो इसको रोज़ क्या, ये अपने रस्क छुपा के रखता है। इसको रोज़ टेंशन रहती है कि मेरे रस्क कोई ना खा ले, क्योंकि ये और कुछ नहीं खाता, ना ये फ्रूट्स खाता ना खाना, ये ब्रेकफास्ट में सिर्फ रस्क खाता है, ठीक है। तो इसको चिंता होती है, बहुत ज़्यादा चिंता होती है किसकी? अपने रस्क की। तो आप ऐसे याद रखेंगे, ठीक है, जिसमें बहुत ज़्यादा चिंता है अपने रस्क की, इस बच्चे को चिंता है अपने रस्क की, तो चिंता चिंता दो बार चिंता ना, चिंता नाम चाहते चिंतनाथ, तो रस वह दुष्टि, ठीक है। बच्चा है, इसको चिंता है अपने रस्क की। हो गया, बस ये लर्न रह गया।
नेक्स्ट है रक्तव स्रोतोदुष्टि के हेतु। तो पहला पॉइंट आता है इसमें भजताम च आतप अनलो, ये दो वर्ड है यहाँ पे, आतप और अनल। तो आतप का मतलब क्या होता है? धूप, ठीक है। तो अनल वर्ड यूज होता है पित्त के लिए और अग्नि कह सकता है। जो वैसे भी रक्त होता है, रक्त में क्या होता है? पित्त होता है, तो रक्त को अग्नि प्रधान कहा जाता है, है ना। तो जो भी अग्नि अग्नि वाला है वो इसमें आएंगे, आतप, धूप, अनल, अग्नि। आप लोगों को पता ही होगा ये चीज, है ना, एक बार रिपीट कर देती हूँ मैं। जो वर्ड है अनिल और एक वर्ड है अनल, ठीक है, तो इन दोनों का मीनिंग क्या है? यहाँ पे कौन सा वर्ड यूज हुआ है? यहाँ पे अनल वर्ड यूज हुआ है ना, अनलो मतलब अनल, अनल का मीनिंग होता है अग्नि, ठीक है। और एक वर्ड होता है अनिल, अनिल का मीनिंग क्या होता है? अनिल का मीनिंग होता है वायु, ठीक है। तो अनिल जहां आया उसका मतलब वायु, अनल जहां आया उसका मतलब अग्नि, हो गया। तो भजताम च आतप अनलो प्लस स्निग्ध उष्ण भोजन, उष्ण फिर अग्नि के लिए आया, ठीक है। मेन इसमें यही है, फर्स्ट वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है, यही आता है हर जगह ऑप्शंस में होगा भजताम च आतप अनलो, ठीक है। तो इसमें आपको ना रक्तव स्रोत दुष्टि हेतु, यही इंपॉर्टेंट है, बस फर्स्ट पॉइंट ये हो जाता है।
अब नेक्स्ट आता है मासव स्रोतोदुष्टि हेतु। मासव स्रोतोदुष्टि हेतु मैंने पहले भी बताया था, जिसने अगर गृहिणी का मेरा लेक्चर सुना है है ना, गृहिणी वाली वीडियो देखी उसे पता होगा, उधर भी मैंने बताया था, अत्याग्नि में बताया था, अत्याग्नि की चिकित्सा में था, वहां मैंने बताया था भुक्त्वाम च स्वप्ताम दिवाम है मासव स्रोतोदुष्टि हेतु, ठीक है। और ऐसे ही तीन आता है, तीन तीन सेंटेंसेस है ऐसे ही, तो उसमें मैंने अंतर करना भी बताया था कि कैसे डिफरेंस करें। तो तीन है ना, तो सबसे पहले भुक्त्वाम च स्वप्ताम दिवाम, ये मासव स्रोतोदुष्टि हेतु, इसे लर्न रखो। फिर जो दो आता है उसमें प्र लगा है, प्र, देखो प्र, मैं दोबारा से रिपीट करूँ जिसने अगर वो वीडियो नहीं देखी है, जैसे प्र लगाए ना, अगर जिस पहले तो प्र लगाए, दो में प्र लगाए, प्र स्वप्नम, स्वप्न के साथ प्र लगाए, और जिसमें प्र नहीं लगाए ओनली स्वप्न है तो वो होगा मासव, ठीक है, मास में ओनली स्वप्न है, प्र नहीं है, ये तो हो गया अलग, ठीक है। अब बच गए दो, तो ए, दोनों में प्रस्वप्न है, एक में है भुक्त्वाम प्रस्वप्नम दिवाम, एक में है भुक्त्वाम दिवा प्रसप्तम, मतलब दिवा प्रसप्तम दोनों वर्ड दोनों में है। एक में क्या है, सोना पहले है, स्वप्न पहले, एक में स्वप्न बाद में है। इसमें देखो स्वप्नम दिवाम, तो दिवाम वर्ड बाद में है, दिवाम इधर वर्ड पहले है। इसका मीनिंग क्या है सबको पता ही चला होगा कि खा के दिन में सोना, इसका भी मतलब है खा के दिन में सोना, इसका भी मतलब यही है खा के दिन में सोना, ये तीनों जगह। बट आयुर्वेद में क्या है ना, वर्ड वर्ड में अगर ऐसा डिफरेंस होता है तो वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, क्योंकि उनको लगता है कि जिससे अगर इन सब के बारे में पता है कि ये कहाँ गया कहा गया है, ये कहाँ कहा गया है, ये कहाँ कहा गया है, तो इसका मतलब उसने आयुर्वेद टेक्स्ट को बहुत ज़्यादा अच्छे से पढ़ा है, है ना। वो इसलिए देते हैं कि किसने कितना अच्छे से पढ़ा हुआ है, इसलिए ये सब क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसे आपने ऐसे याद रखना है कि जिसमें प्र नहीं है वो मास वह का हो गया, ठीक है। अब प्र जिसमें है तो उसे कैसे हम करेंगे डिफ्रेंशिएट, तो अत्याग्नि है, अत्याग्नि में अग्नि बहुत बड़ी होती है, उसमें हमें कफ को बहुत ज़्यादा बढ़ाना है, ठीक है। रक्तवह दुष्टि के, ये रक्त दुष्टि के निदान है, ठीक है। नेक्स्ट वाला, तो अत्याग्नि में अग्नि बड़ी है, उसे कफ बढ़ाना ताकि अग्नि थोड़ी कम हो जाए, है ना। तो ये दो वर्ड है, दिवाम और प्रस्वप्नम। अब आप मुझे ये बताइए, अकेला इनमें से कौन सा एक वर्ड है जिससे कफ बढ़ेगा? अकेला दिन में, अगर हम इसे हाइड कर देते हैं तो दिवाम मतलब दिन में, ठीक है, दिन में, दिन में ऑटोमेटिक कफ बढ़ता है क्या? नहीं, दिन में सोने से कफ बढ़ता है ना, अकेला दिन वर्ड से तो कफ नहीं बढ़ता है। बट अगर हम दिन वाले वर्ड को हाइड कर लें तो क्या बढ़ता है? स्वप्न, ओनली स्वप्न। तो क्या सोने से कफ बढ़ता है? गुड। अगर हम कभी भी सोता है, जो ज़्यादा सोता है उसका कफ बढ़ता है, बोलते हैं ना जो मोटे होता है ज़्यादा सोता है, ज़्यादा सोआ मत करो, है ना। तो अकेला सोने से तो कफ बढ़ रहा है, बट अकेला दिन वर्ड से कफ नहीं बढ़ रहा है, है ना। तो अत्याग्नि में हमें कफ को बढ़ाना है, तो इसलिए अत्याग्नि में स्वप्न पहले होगा, समझे ना ये, इसमें स्वप्न पहले होगा क्योंकि उसमें कफ को बढ़ाना, स्वप्न वर्ड से भी कफ बढ़ रहा है, सोने से कफ बढ़ रहा है, तो इसमें स्वप्न पहले होगा, दिवा बाद में। और इसका जस्ट अपोजिट होगा रक्त दुष्टि निदान, ठीक है, बस हो गया।
ये याद रखना, रक्त वह नहीं है, ओनली रक्त दुष्टि निदान है, रक्त वह स्रोतस नहीं आया इसमें, रक्त दुष्टि निदान है जस्ट, ठीक है। इसका अपोजिट है, बस आपने ये याद रखना, फिर ये याद रखना है, और इसका जो अपोजिट है वो रक्त दुष्टि निदान है, बस हो गया। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको लर्न रखना, ठीक है।
नेक्स्ट आता है मेदवह। मेद जैसे मेद क्या होता है, फैट होता है, ठीक है। तो मेदवह दुष्टि फैट बढ़ता है जिस कारण से, फैट किस किस से बढ़ता है, अव्यायाम, मतलब हम बहुत लेजी रहें, आलसियों की तरह पड़े रहें, ठीक है। तो बिल्कुल भी हम अगर फिजिकल वर्क नहीं करें, बहुत ज़्यादा सेडेंटरी हमारी लाइफ स्टाइल हो, तो हमारा फैट बढ़ जाता है, ठीक है, मोटे मोटे हो जाता है। तो ये अव्यायाम, ठीक है। अतिभक्षण मतलब बहुत ज़्यादा अगर खा ले हम फास्ट फूड वगैरह सब कुछ खाते रहे, बहुत ज़्यादा बस खाते रहे खाते रहे खाते रहे, तो भी हम फैटी हो जाता है, फैट बढ़ जाता है। सेकेंड पॉइंट, फिर है वारुणिश्च अतिसेवनात्। वारुणी क्या होता है, एक प्रकार की मदिरा होती है, मतलब अल्कोहल। अगर अल्कोहल का हम ज़्यादा सेवन करें तब भी फैट इंक्रीज हो जाता है। जैसे देखो जो भी कोलेस्ट्रॉल के पेशेंट्स होते हैं ना, कोलेस्ट्रॉल जिनका इंक्रीज होता है, तो उन्हें हम क्या एडवाइस करते हैं कि आप अल्कोहल बंद कर दो, अल्कोहल मत लो, है ना, क्योंकि अल्कोहल से क्या होता है, अल्कोहल से फैट बढ़ता है तो कोलेस्ट्रॉल और बढ़ेगा। तो ऐसे याद रखना है आपने। तो अल्कोहल इसमें आ गया, कौन सी अल्कोहल, वारुणी, ठीक है, वारुणिश्च अतिसेवनात्। एक्चुअली क्या होता है ना, जब हम कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की बात करें, हमें एक टिक लगाना होता है ना, तो जो हमारे सबकॉन्शियस माइंड में बैठा होता है ना, उस टाइम वही याद आता है। कितने बार होता है एक दिन का पहले पढ़ा हुआ भी भूल जाता है, और अगर सालों पहले हमने जो पढ़ा हुआ था वो याद आता है, उसके बेसिस में हम क्वेश्चन मार्क करते हैं, ठीक है। तो अभी अगर आप ध्यान से सुन रहे हो कि वारुणिश्च, आपको इतना पता है, देखो वारुणी मदिरा है, ठीक है, जो भी बीएमएस कर चुका है उनको पता है, बीएमएस के स्टूडेंट को वारुणी एक मदिरा है, अल्कोहल है। अगर आपने ध्यान से सुना है अभी कि अल्कोहल से फैट इंक्रीज होता है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है, तो अगर उसमें ऑप्शंस में वारुणी आएगा ना, आप फट से टिक मार दोगे, आपको रटने की भी जरूरत नहीं है, ठीक है। अब नेक्स्ट है दिवा स्वप्न, मतलब जैसे अभी पहले बताया था दिन में सोने से फैट इंक्रीज करता है, ऑब्वियसली है ना, मोटे होते हैं तभी दिन में सोने से मना किया जाता है, ठीक है। तो ये चार पॉइंट्स है, बस आप याद रख सकते हो। जो ज़्यादा खाना खा ले फैट बढ़ता है, मेद मतलब फैट, फैट बढ़ता है, कैसे, ज़्यादा खा लो, को कुछ फिजिकल वर्क मत करो, अल्कोहल लो और दिन में सो, है ना, खाओ पियो ऐश करो। <laughs> ये हो गया मेदवह। अब नेक्स्ट आता है रस रक्त मांस मेद अस्थि, अस्थिवह, ठीक है। तो अस्थि वह स्रोत दुष्टि के हेतु क्या क्या है, होगा विरुद्ध नाम च सेवनात्। इसका ना यही पूछा जाता है, यही इंपॉर्टेंट। तो इसको आपको ऐसे याद रखना कि वीरू मतलब वीरेंद्र सहवाग, वीरू बहुत मजे में रहता है, ठीक है, वीरू मजे में रहता है, बस वीरू मजे में रहता है, ऐसे याद रखना है आपको इसको, ठीक है। इसकी ट्रिक क्या है, वीरू, वीरू ऐसे कर देता है, वीरू मतलब वीरेंद्र सहवाग जो हमारा क्रिकेटर है, ठीक है, वीरेंद्र सहवाग क्या रहता है, बहुत मजे में रहता है, ठीक है, मजे में रहता है, हो गया बस वीरू मजे में। तो अगर क्वेश्चन में आएगा ये विरुद्ध नाम तो आपको याद आएगा वीरू मजे में, तो बस टिक मार दोगे, ठीक है, मज्जा। नेक्स्ट आता है शुक्र, शुक्र में एक ही पूछा जाता है और यही इंपॉर्टेंट है, शस्त्र क्षार अग्नि। देखो मैंने पता है बहुत सारे बुक में बहुत कुछ लिखा है, बट मैं आप लोगों को वही बताती हूँ जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और पूछा जाता है। शस्त्र क्षार अग्नि, शुक्र इज इक्वल टू शस्त्र क्षार अग्नि, ये पूछा जाता है, बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें बस आप ये याद रखो शस्त्र क्षार अग्नि शुक्रवार, ठीक है, शस्त्र क्षार अग्नि शुक्र। शुक्र क्या होता है? बहुत ज़्यादा सेंसिटिव, ठीक है। तो शस्त्र क्षार अग्नि बहुत अजीब सा नहीं है ये, बिल्कुल बिल्कुल अस्त्र शस्त्र ले आए, बिल्कुल चीर फाड़ वाला हो रहा है, ठीक है, या आग बिल्कुल अग्नि अग्नि, ये इतना सेंसिटिव है और इसके लिए बहुत खतरनाक खतरनाक चीज़ें हो रही हैं। तो ऐसे याद रखो सेंसिटिव चीज़ के लिए बहुत खतरनाक खतरनाक सी चीज़ें हो रही हैं, ठीक है। तो शस्त्र क्षार अग्नि, शस्त्र क्षार अग्नि शुक्र, ये बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, इसको एज इट इज़ याद रखना आप कि शस्त्र क्षार अग्नि इज इक्वल टू शुक्रवार, ठीक है। और यही पॉइंट पूछा जाता है और कुछ नहीं पूछा जाता है इसमें। मैं आपको इम्पोर्टेंट ही बता रही हूँ जो पूछे जाते हैं, मैं आपको सारी चीज़ें नहीं बता रही हूँ, ठीक है। कभी कोई बुक में देखोगे तो बोलोगे कि अरे इन्होंने तो ये नहीं बताया वो नहीं बताया। तो जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम से पूछा जाता है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वाइवा में भी जो पूछेंगे वो पॉइंट सुनना चाहेंगे, वही मैं बता रही हूँ। शुक्र हो गया, अब क्या बचता है? अब आता है पुरुष। पुरुष में क्या है? दुर्बल, कृश, संधारण, अत्यशन, अध्यशन। संधारण और किसमें था? प्राणवाह, ठीक है, प्राणवाह में भी था संधारण। किसका संधारण कर रहा था वो? शुदा का, ठीक है। वहां पे शुदा का मतलब हमने उसे लर्न रखने के लिए बताया था ना कि जैसे वो भूख का वेग धारण कर रहा है, फिर वो भूख के में भूखा रह के व्यायाम कर रहा है, क्षय हो गया, रौक्ष हो गया, ठीक है। और ये संधारण किसमें? पुरुष में। आप लोगों को याद रखना पड़ेगा, इतना याद रखना। देखो संधारण तो दोनों में, पुरुष में और प्राण में, ठीक है। अब क्या है फिर देखो वो अत्यशन कर रहा है और अध्यशन कर रहा है। अत्यशन मतलब बार बार खाना, ठीक है, बहुत ज़्यादा खाना। अध्यशन मतलब पहले का खाया हुआ जीर्ण नहीं हुआ, पचा नहीं है और तुम दूसरी मील ले रहे हो, ठीक है। ये मैंने बताया भी था अध्यशन ग्रहणी वाले उसमें। तो अत्यशन अध्यशन वो बहुत ज़्यादा खा रहा है, बार बार खा रहा है, बट क्या हो रहा है, अनडाइजेशन में भी खा रहा है और बहुत ज़्यादा खा रहा है, बार बार खा रहा है, फिर भी उसको क्या है, दुर्बल और कृश है। ऐसे याद रखो आप इसकी ट्रिक, ठीक है। ट्रिक इसकी आप क्या याद रखोगे, ठीक है। ट्रिक पहला है संधारण, ये आप याद रखोगे। आप ऐसे याद रखोगे कि दुष्टि हेतु में संधारण दो में होता है, एक प्राण में और एक पुरुष में, ठीक है। संधारण तो आपको याद रहेगा। प्लस आप क्या याद रखोगे कि जो है वो बहुत ज़्यादा खा रहा है पेशेंट, बहुत ज़्यादा खा रहा है, बहुत ज़्यादा प्लस बार बार खा रहा है, बार बार इनडाइजेशन में भी खा रहा है, इनडाइजेशन में भी खा रहा है, ठीक है। बहुत ज़्यादा खा रहा है अत्यशन, ठीक है, और इनडाइजेशन में भी बार बार खा रहा है अध्यशन, समझ आ रहा है ना? आई होप आपको सबको राइटिंग समझ आ रही है। किसी को नहीं आ रही तो कमेंट सेक्शन में आप बताइएगा, ठीक है। अत्यशन अध्यशन, अब आ गया सेकंड पॉइंट, थर्ड पॉइंट हो गया, ठीक है। अब वो बार बार खा रहा है, उससे क्या हो रहा है वो, बट स्टिल, बट स्टिल देखो इतना खा रहा है, अंडा में भी खा रहा है, बट स्टिल वो क्या है, दुर्बल और कृश है, ठीक है, दुर्बल और कृश है। बस हो गया पॉइंट सारा कवर हो गया, बस एक दो तीन चार पाँच सारे पॉइंट कवर हो गए, हो गया। अब क्या बचता है हमारा, ग्यारह बारह, मूत्र, मूत्र व स्रोतोदुष्टि हेतु। मूत्र का क्या है, स्त्री सेवन क्षीण से अभिमत से च। अब ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्यों इंपॉर्टेंट है मैं आपको बताती हूँ। ये इसलिए इंपॉर्टेंट क्योंकि जैसे स्त्री सेवन आता है तो सब लोग क्या लगाता है, शुक्र में टिक मारता है, जबकि शुक्र का सिर्फ एक है शस्त्रसार अग्नि, शुक्र का स्त्री सेवन नहीं है। स्त्री सेवन किसका है, मूत्र का, ठीक है। इसको हम ये आपने याद रखना है, ये आपने कैसे भी याद रखना है, याद रखना है आपको, स्त्री सेवन मूत्र का ही है, ठीक है। आप ऐसे याद रख सकते हैं इसको कि यूटीआई, मूत्र मतलब यूटीआई से करो, यूटीआई फीमेल को होता है ज़्यादा, ऐसे आप याद रखो, ठीक है। फीमेल कैसे बनाऊँ मैं अब यहाँ पे, ऐसा साइन होता है ना फीमेल का, हम्म, ये फीमेल का साइन होता है, और मेल का क्या होता है, ये मेल का होता है, है ना। तो यूटीआई किसको होता है, फीमेल को होता है। आप ऐसे याद रखो कि फीमेल को यूटीआई होता है, इसकी ट्रिक यही है, यही इसकी ट्रिक है कि फीमेल को होता है यूटीआई, वरना आप भूल जाओगे। और यूटीआई से आपको याद रहेगा कि मूत्र, यूटीआई किसमें होता है, यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन, यूरिनरी मतलब मूत्र, ठीक है। तो urine UTI female, UTI female, UTI female, ऐसे ही आपको याद रखना है, ठीक है। तो इससे आपको याद रहेगा स्त्री सेवन इन मूत्र वह, ठीक है, स्त्री फीमेल हो गई तो फीमेल का मूत्र यूटीआई, ठीक है। ये कभी भी शुक्र नहीं करना है, शुक्र में सब लगाते हैं इसलिए ये पूछा जाता है, शुक्र ओनली शस्त्रसार अग्नि, स्त्री सेवन मूत्र, ठीक है। और क्षीण से अभिमत से च, इसे आप ऐसे याद रख सकते हैं ना, मैं बताती हूँ कैसे, कि क्षीण जैसे एक बीपीएच होता है ना, benign prostate, benign prostate hyperplasia, ठीक है, उसमें क्या होता है, जैसे, जैसे नॉर्मली प्रोस्टेट भी कहते हैं कि प्रोस्टेट उसका बढ़ गया है, ठीक है। तो एक कौन सी एज में होती है, ओल्ड एज में, ठीक है, ओल्ड एज में होता है, बुढ़ापे में। तो बुढ़ापे में क्या हो जाती है, हमारी बॉडी क्षीण हो जाती है, ठीक है। बीपीएच किसमें होता है, ओल्ड एज में। ओल्ड एज में क्या होती है, बॉडी क्षीण हो जाती है। तो बीपीएच प्रोस्टेट कहाँ होता है, मूत्र के पास ही होता है, ब्लैडर के पास ही होता है ना, अराउंड वहीं पे होता है, है ना ये पार्ट। तो आप ऐसे याद रख सकते हो कि प्रोस्टेट क्षीण में था तो क्षीण, ओल्ड क्षीण से ओल्ड एज ले लो आप, ओल्ड, ठीक है, ओल्ड को होता है बीपीएच। और बीपीएच यूरिन, यूरिनरी जो सिस्टम है उसी के आसपास होता है, ठीक है, मेल्स के। तो ऐसे याद रख सकते हो, क्षीण से अभिमत से मूत्रवह, क्षीण से मूत्र, क्षीण से मूत्रवह, ठीक है। तो प्रोस्टेट वाला तो कोई स्रोतस है नहीं, तो प्रोस्टेट किसके पास है, इसके पास, तो ये इसमें होगा, ठीक है। ऐसे आप इन दोनों को याद रख सकते हो। अब हो गया मूत्रवह। अब तेरह लास्ट, क्योंकि ये हम किसके अकॉर्डिंग पढ़ना है, चरक के, चरक ने ही बोला है ये हेतु, ठीक है, हमें सुश्रुत का नहीं पढ़ना है, बस चरक का पढ़ना है हेतु। अब चरक ने माने तेरह स्रोतस, तो लास्ट बच जाता है कौन सा, स्वेद। अब स्वेद के हेतु कौन कौन से हैं, स्वेद के हैं भय, क्रोध, शोक, ठीक है। जैसे हमें डर लगता है तब हमें स्वेटिंग होती है, ठीक है। प्लस अगर हम बहुत ज़्यादा गुस्सा करता है, हम एंग्री होते हैं, हम बहुत गुस्सा करते हैं, तब भी हमें स्वेटिंग होती है ना, किसी का बीपी भी बढ़ जाता है। और शोक मतलब बहुत ज़्यादा हम डिप्रेस्ड हो जाता है, तब भी किसी किसी को स्वेटिंग होती है, ठीक है। डिप्रेस्ड, डर और एंग्री। भय एक और में था, किसमें, अब कमेंट सेक्शन में बताना अब किसमें था, अब मैं नहीं बताऊंगी, ठीक है। तो स्वेद में क्या क्या होता है, स्वेद मतलब स्वेटिंग, स्वेटिंग ज़्यादा होती है जब हम डरते हैं, जब हम गुस्सा करते हैं, प्लस डिप्रेशन, ठीक है, भय, क्रोध, शोक, ऐसे शोक, ऐसे याद रखना, ठीक है। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। फर्स्ट पार्ट में हमने क्या देखा था, संख्या, मूल और नाम, ठीक है। अब इस वाले पार्ट में हमने देखा है कि स्रोतोदुष्टि हेतु कि किन किन कारण से दुष्टि हो रही है। अब हम नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे स्रोतोदुष्टि लक्षण। अगर आप लोगों को कोई भी इसमें कमी लगती है तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा, और अगर आपको ये वीडियोस पसंद आ रही है, आपको थोड़ी भी हेल्पफुल लग रही है, तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, और thanks for watching, bye bye.